एक क्वेस्टिन विगनेश कार्थिक ने हमें यूट्यूब पे पूछा था उसका मैं एक सीधा-सीधा आंसर दे रहा हूँ विगनेश कार्थिक ने ये पूछा कि जो विलाइथी कीकर होता है जो दिल्ली NCR में आप देखेंगे अब तो बारत वर्ष में नजाना शुरू हो गया है ये एक इन्वेजिव वीड है लाया गया था आज से 40 साल पहले और दिल्ली NCR में लगाया गया था लेकिन आप जो है So, how do we replace it, how do we tak吗? Timокar speaking facebook पहली बात विगनेशी, आपको हम बताएं, एक तरीका होता है के आप यहन तो उसको पूरी जड से उखाडिये जड से उखाडिये और उसको आप फेंसिंग में यूस कर सकते हैं उस लकडी बालन की तरह लकडी के कई यूज आकडी होते हैं लेकिन हमारा जो दर्शन है, हमारा जो तरीका है देखने का, चाहे वो एक इन्वेजिव वीड ही क्यों ना हो, हमारा बहुत एक सिंपल तरीका है वो ये कि परमात्मा ने ही उसको बनाया है, ठीक है, वो चाहे वीड हो, श्रब हो, प्री हो, वो कांटे वाला हो, बिना कांटे सो उसको छूने से खुजली होती हो या उसको छूने से कांटा लगता हो, एक चीज याद रखिए, सब चीजों का एक अपना रोल होता है, सब चीजों का रोल होता है, विलाइती कीकर का भी एक बड़ा मेजर रोल था, कि जो अरावली की कलर जमीन है, उसको तोड़ने का, क्य तो इसलिए यह इन्वेज़ वीड विलाइटी किकर लगाया गया था, उसको आउट नंबर कीजिए आप नेटिव ट्रीज के साथ, कि आप पहले तो अपना जैसे वहाँ पर नीम लगाईए, पीपल लगाईए, बढ़ लगाईए, फाइकस की स्पीसिस लगाईए, खुब सा होते हैं, जब वह ग्रो होंगे, वह कैनोपी बनाएंगे, और वह जो कैनोपी बनाएंगे, वह संलाइट को ब्लॉक करेंगे, तो दीचे जो विलाइटी किकर है, उसकी जो प्रोमोशन है, वह जो उसका स्प्रेड है, वह रुख जाएगा, so this is the non-violent way of straining the spread of विलाइटी किक You understand? मैं और भी ज़्यादा डीटेल में आगे आपको वीडियो के द्वारा मैं आपको इंस्ट्रक्शन दूँगा, लेकिन मेरा ये मानना है, नट्शल में, कि आपके पास अगर 10 विलाइटी किकर के पौदे हैं, आप वहां पे 50 जो है फाइकस स्पीसी के पौदे और धीरे धीरे आप उसको निकाल भी सकते हैं, बाद में उनकी ब्रांचेस की प्रूनिंग कर दीजे, फिर अगर आपको लगे के वह फिर भी स्प्रेड हो रहा है, तो वह लेटर स्टेज की बात है, कि आप उसको फिर जडों से उखाड़के फिर आप उसको डिस्पोस कर स उसके ओवर और अबव विलाथी की कर के, जैसे ही वो ग्रोह होनी शुरू होंगी, यह जो विलाथी की कर है, इसका खात्मा शुरू हो जाएगा, and this is the best way to control, so we don't have to be violent with what parmatma has created, what God has created, nature के अगेंस नहीं जाना चाहिए, अगर वो भी present है, तो उसका भी एक नेचर में रोल है तो विलाथी की कर को कभी भी negative उससे मत देखिए